Micromax एक ऐसा नाम जिसके साथ ऑलमोस्ट हर एक इंडियन परिचित है और रिसेंटली उन्होंने लॉन्च कर दिया है उनका new budget smartphone Micromax in one. तो did they make a comeback? What the tech is going on friends, मेरा नाम है विकी IndiCoder की तरफ से आप सभी को बहुत बहुत स्वागत है। और micromax in one इस स्मार्टफोन को मैंने ऑलमोस्ट एक वीक यूज कर लिया है। मैंने खुद का सिम एक्चुअली डाला था इस फोन में और आपको सब कुछ पता चल जाएगा इस स्मार्टफोन के बारे में इस वीडियो के जरिए। बट ये सब्सक्राइब करना आपके ऊपर डिपेंड करता है, बट प्लीज नीचे जाके कमेंट कीजिए और एल्गो स्क्वाड का हिस्सा बन जाइए, because comment करने से एंगेजमेंट बढ़ता है और हमारे वीडियोस को पुश भी मिलेंगे। वेल कर दिया है then thank you. Design से स्टार्ट करते हैं तो it's actually quite attractive. मैं नहीं कहूंगा कि ये एक यूनिक डिजाइन है, बट डेफिनेटली ये क्यूट दिखाई देता है। काफी एक शाइनी सा आपको डिजाइन मिलेगा, एक पेल पिंक से पेल ब्लू के अंदर आ जाता है। कलर दोस्तों काफी अच्छा है, डिजाइन मुझे पसंद आया है। ऑफकोर्स ये एक बजट फोन है तो रियर साइड आपको पॉलीकार्बोनेट मेड ही मिलेगा, but overall it's actually well built smartphone. Buttons भी काफी टैक्टाइल है, तो बिल्ड क्वालिटी को लेकर दोस्तों मुझे यहाँ पर कोई भी इशू नहीं हुई है। और फ्रंट में आपको two point five D curved glass भी दिया गया है, बट हाँ आपको इसके साथ एक स्क्रीन प्रोटेक्टर भी बॉक्स के अंदर फ्री में मिल जाता है। एक चीज दोस्तों आपको ध्यान रखना होगा कि ये एक्चुअली एक काफी भारी फोन है, तो आपको थोड़ा सा टाइम लगेगा यूज टू होने में, बट समय के साथ साथ आप भी हैबिचुएटेड हो जाओगे। ख्याल रखना ये थोड़ा सा एक हैवी फोन है। और फिंगरप्रिंट सेंसर आपको मिल जाता है रियर साइड में। ये फास्ट है, एक्यूरेट है, सुपर फास्ट नहीं होगा, बट बजट के हिसाब से अगर हम देखें तो फिंगरप्रिंट सेंसर बिल्कुल सही है। अब डिस्प्ले है एक ऐसा सेगमेंट जहां पर बजट फोन्स अक्सर कॉम्प्रोमाइजेस करते हैं, बट थैंकफुली माइक्रोमैक्स ने ऐसा नहीं किया है। यहां पर आपको दिया गया एक six point six seven inch का full H D plus I P S L C D display और इसकी कलर रिप्रोडक्शन एक्चुअली में काफी अच्छी है, काफी विविड आपको यहाँ पर आउटपुट मिल जाता है। एक एल सी डी के हिसाब से इस बजट में आपको एक काफी अच्छा डिस्प्ले दिया गया है। व्यूइंग एंगल्स, कंटेंट वगैरह सब आप यहाँ पर सही से देख पाओगे। इस डिस्प्ले की जो ब्राइटनेस है वो मुझे काफी अच्छी लगी। मैंने इसको आउटडोर में यूज किया था, ब्राइटनेस काफी अच्छा था। इवन ये पोको एम थ्री से भी ब्राइटर है, जो कि मुझे एक बहुत ही अच्छी बात लगी। बट हाँ, ये डिस्प्ले मुझे शार्पेस्ट नहीं लगा। कभी कभी मुझे लगा कि पिक्सल थोड़ा सा विजुअलाइज हो रहा है, तो हाँ शार्पेस्ट डिस्प्ले नहीं है, बट ओवरऑल डिस्प्ले मुझे काफी अच्छा लगा because ये काफी ब्राइट भी है। आउट ऑफ the box से आपको वाइड वन एल वन का सर्टिफिकेशन दिया गया है, बट आप फिलहाल सिर्फ नेटफ्लिक्स में एच डी स्ट्रीम कर पाओगे, प्राइम वीडियो में आप स्ट्रीम नहीं कर पाओगे। I think कोई सर्टिफिकेशन इशू होगा जो कि टाइम के साथ फिक्स हो जाना चाहिए। अब वो फोन ही क्या जिस पे आप बात ना करो, तो मैंने यहाँ पर बहुत सारे कॉल्स लिए थे, कोई भी नेटवर्क को रिलेटेड मुझे इशू यहाँ पर फेस नहीं हुई, कोई भी नेटवर्क ड्रॉप नहीं होता है, कॉल ड्रॉप नहीं होता है, आप सब कुछ बड़ी आराम से ले पाओगे। और फोर जी करियर एग्रीगेशन का भी सपोर्ट आपको दिया गया है। मुझे एक बात काफी अच्छी लगी कि माइक्रोमैक्स ने छोटे छोटे डिटेल्स पे एक्चुअली यहाँ पर काम किया है, तो yes four G carrier aggregation दिया गया है। बट हाँ, जो ईयरपीस की क्वालिटी है वो मुझे थोड़ा सा डिम लगा, क्लियर आप सुन पाओगे बट वॉल्यूम मुझे उसका थोड़ा सा कम लगा। अगर स्पीकर के बारे में बात करें तो स्पीकर काफी लाउड है, एक्चुअली काफी लाउड है, बट हाँ एकदम हंड्रेड परसेंट वॉल्यूम में जाके मफल्ड साउंड आता है। अस्सी परसेंट वॉल्यूम में ठीक है, बट हंड्रेड परसेंट में जाओगे then आवाज थोड़ा सा डिस्टॉर्ट हो जाएगा। और यहाँ पर आपको दिया गया एक dedicated S D card slot, तो अगर आप sixty four G B variant भी खरीदते हो then storage एक इशू नहीं होना चाहिए। Performance, यही एक सेगमेंट है जहां पर मैं सबसे ज्यादा ईगर था और इंटरेस्टेड था। तो यहाँ पर आपको दिया गया है MediaTek Helio G eighty chipset, मेरे वेरिएंट में है फोर जी बी रैम और sixty four G B E M M C five point one storage. And surprisingly the performance was really good. सच में दोस्तों परफॉर्मेंस इस फोन में काफी अच्छी है। मैंने पोको एम थ्री के साथ इसका side by side speed test comparison भी किया था, आप चाहे तो जाके चेक आउट कर सकते हो। ऐप ओपनिंग टाइम सच में यहाँ पर बहुत ही फास्ट है, मल्टीटास्किंग काफी अच्छा है। इवन इसके फोर जी बी रैम ने पोको एम थ्री के सिक्स जी बी रैम को टक्कर दे दिया था। तो ओवरऑल दोस्तों परफॉर्मेंस इस बार सच में काफी अच्छी की गई है, बहुत ही स्मूथ है, कोई भी मुझे परफॉर्मेंस को लेकर यहाँ पर इशू नहीं है, परफॉर्मेंस is really good. इसका अदर फैक्टर डेफिनेटली है इसका सॉफ्टवेयर, एंड थैंकफुली माइक्रोमैक्स ने यहाँ पर ऑप्टिमाइजेशन काफी अच्छा किया है। ओवरऑल यूआई में कोई भी लैग नहीं है, काफी एक स्मूथ यूआई आपको मिलता है। यूआई को लेकर थोड़ा सा और बातचीत कर लेते हैं। तो आउट ऑफ the box आपको मिल जाता है एंड्रॉइड टेन का सपोर्ट, बट एंड्रॉइड इलेवन बहुत ही जल्दी आने वाला है। और ये एक ऑलमोस्ट स्टॉक एंड्रॉइड फोन है, कोई भी थर्ड पार्टी ऐप्स आपको आउट ऑफ the box नहीं मिलता है। एकदम क्लीन यूआई है यहाँ पर, मिनिमल है, लैग फ्री है, कोई भी एड्स यहाँ पर नहीं है, तो बहुत ही ये सब अच्छी बात बन जाती है। बट हाँ दोस्तों, क्योंकि ये एक ऑलमोस्ट स्टॉक एंड्रॉइड फोन है तो आपको वो फैंसी फीचर्स नहीं मिलेंगे जो कि आपको एम आई you आई या फिर रियलमी you आई में मिल जाता है। ये स्टॉक एंड्रॉइड फोन है बट क्लीन है और फास्ट है। Now gaming, क्या ये पॉसिबल है? वेल, मैंने call of duty game play किया था, मीडियम ग्राफिक्स में आप हाईएस्ट जा सकते हो, काफी एक स्टेबल गेम प्ले परफॉर्मेंस आपको मिल जाता है, जैसे कि हर एक जी एटी वाले फोन में आपको मिल जाता है। ऐसा कुछ ऑर्डिनरी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी नहीं है, बट ओवरऑल एक काफी प्लेबल फोन है, आप इसमें गेमिंग कर पाओगे। वेल पिक्चर्स के लिए आपको दिया गया है रेयर साइड में एक ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप, तो अड़तालीस मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, फिर इग्नोरेबल टू मेगापिक्सल करके डेप्थ सेंसर और मैक्रो। हम सिर्फ प्राइमरी पे फोकस करेंगे। और रेयर कैमरा की क्वालिटी मुझे काफ़ी ठीक ठाक से डिसेंट सी लगी एक्चुअली। कलर रिप्रोडक्शन सही था, एकदम एग्जैक्टली एक्यूरेट तो नहीं था, बट ओवरऑल दोस्तों आप ठीक ठाक क्लोज ऑब्जेक्ट में शॉट्स ले पाओगे। डायनामिक रेंज मुझे अच्छी लगी, डायनामिक रेंज एक्चुअली ये काफ़ी अच्छा मेंटेन कर लेता है। बट अगर मैं इन टर्म्स ऑफ शार्पनेस के बारे में बात करूँ then sharpest pictures नहीं है। I think overall Poco M three और Redmi nine power better sharp images capture करता है डे लाइट में।
सेल्फीज के लिए आपको यहाँ पर दिया गया एक एट मेगापिक्सल का सिंगल कैमरा, एकदम स्टैंडर्ड स्टफ है, बट ये एक पंच होल के अंदर दिया गया है जो कि अच्छी बात है। नॉच का उन्होंने यूज नहीं किया है। और सेल्फी कैमरा एक्चुअली काफी अच्छा है, मुझे इवन ये पोको एम थ्री से भी बेटर लगा। डे लाइट में आप काफी न्यूट्रल सेल्फीज ले पाओगे, स्किन टोन मुझे अच्छी लगी। तो ओवरऑल दोस्तों सेल्फी कैमरा मुझे सही लगा। और फ्रंट कैमरा में भी आपको ई I S का सपोर्ट दिया गया है, तो आप एक्चुअली काफी स्टेबल वीडियोस ले पाओगे, जो कि एक अच्छी बात है। अब इन सबको पावर करने के लिए आपको दिया गया एक five thousand milli amp hour की बैटरी, और बैटरी लाइफ काफी अच्छी है, काफी सॉलिड बैटरी लाइफ आपको मिल जाएगी। एक दिन के ऊपर डेफिनेटली आपका यहाँ पर आराम से निकल जाएगा, नो मैटर आप कैसे भी यूजर क्यों ना हो, एक दिन से ऊपर आपका screen on time almost seven to eight hours screen on time easily मिल जाएगा। तो बैटरी लाइफ कोई भी इशू नहीं होगी। एटीन वाट का फास्ट चार्जर आपको दिया गया है जो कि यू एस बी टाइप सी के थ्रू चार्ज होता है, और टोटल अराउंड चार्ज होने में आपको around two point five hours लग जाएंगे, तो ये आप ध्यान रखना। अगर Heating के बारे में बात करूं then overall day to day usage में मुझे कोई भी Heating इशू ऐसे महसूस नहीं हुई। इवन गेमिंग में भी ज़्यादा कुछ हीट नहीं होता है, बट ड्यूरिंग चार्जिंग ये फोन एक्चुअली काफ़ी गर्म हो रहा था, तो I think ये कोई इशू होगा, इसको अपडेट के साथ फिक्स किया जा सकता है। ओवरऑल यूजेज में Heating नहीं है, बट ड्यूरिंग चार्जिंग Heating होता है। Now finally मुद्दे पे आते हैं कि आपको ये स्मार्टफोन लेना चाहिए। Ten thousand five hundred rupees से स्टार्ट होता है, ऑल्दो अगर आप अर्ली स्क्वाड में हो then आपको ये दस हज़ार रुपीज़ में भी मिल जाएगा। एंड I think ये काफ़ी अच्छा फ़ोन है। इवन दोस्तों इन टर्म्स ऑफ Performance मुझे लगता है अंडर इलेवन के में ये बेस्ट परफॉर्मिंग स्मार्टफोन है। गेमिंग भी आप काफ़ी अच्छी कर सकते हो। रेयर कैमरा की क्वालिटी मुझे ठीक ठाक से लगी, फ्रंट कैमरा की क्वालिटी अच्छी है, स्टेबल वीडियोस आप ले पाओगे, ओवरऑल Software काफ़ी क्लीन है, Display की एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छी है। तो मुझे लगता है दोस्तों ये फोन सच में एक अच्छा फोन है। माइक्रोमैक्स ने एक्चुअली काफी अच्छा काम किया है इस बार, आप डेफिनेटली इसको कंसिडर कर सकते हो। अगर खरीदना ही है then जल्दी खरीदने की कोशिश करो, because बाद में जाके ये साढ़े दस हजार रुपीज का हो जाएगा। अगर दोस्तों एक अल्ट्रा वाइड लेंस वो दे देते, बस एक ठीक ठाक सा अल्ट्रा वाइड लेंस, तो मुझे लगता है ये एक बेस्ट डील, मतलब टोटली किलर डील बन जाता। खैर आपको कैसा लगा कमेंट करना ना भूले, वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो लाइक कीजिए। तो आपका दिन शुभ रहे, मिलता है अगले वीडियो में, एंड पीस।